नमस्कार, मैं doctor Vipin Bansal, vastu consultant. हमारी एक सीरीज चल रही है जिसका नाम है Plot चयन से लेकर Plot शुद्धि तक, Plot शुद्धि से लेकर गृह निर्माण तक और गृह निर्माण से लेकर गृहप्रवेश तक। इस सीरीज में मैंने बहुत सारी वीडियो आप लोगों के लिए बनाई है और मैंने कोशिश की है कि एक Plot खरीदने से लेकर गृहप्रवेश तक उनमें जितने भी विषय आते हैं उन सारे विषयों को मैं अपनी इस सीरीज़ में लेकर चल रहा हूं। आप मेरी यह सीरीज़ ज़रूर देखिए। यदि आप अपना नया घर बनाने जा रहे हैं या नया Plot खरीदने जा रहे हैं तो मेरी यह सीरीज़ आपके लिए फ़ायदेमंद ज़रूर होगी, क्योंकि मैंने इस सीरीज़ में स्टार्टिंग से लेकर लास्ट तक जितने भी मैक्सिमम पॉइंट है सारे पॉइंट मैं इसमें कवर कर रहा हूँ। आज का विषय है floor level, कौन सी दिशा में ऊंचा होना चाहिए और कौन सी दिशा में नीचा होना चाहिए। जैसे मैंने पिछली वीडियो में आपको south facing plot के बारे में बताया था कि आपका Plot south फेसिंग है तो उसमें आपको किस प्रकार कौन सा हिस्सा ऊंचा करना है और कौन सा हिस्सा आपने नीचा करना है। ऐसे ही आपका Plot West फेसिंग है तो उसमें कौन सी दिशा का हिस्सा ऊंचा रखना है और कौन सी दिशा का हिस्सा नीचा रखना, उसके बारे में बताया था। आज मैं आपको बताना चाहूँगा North Facing Plot के बारे में। आपका अपना Plot North फेसिंग है और आप उसमें अपना घर बना रहे हैं तो उसमें आपने ध्यान रखना है जिस प्रकार आप अपना फ्रंट के भाग में ओपन एरिया रखते हैं और ऐसे ही बैक साइड में भी ओपन एरिया रखते हैं तो आपने उसमें करना क्या है। आपने अपने Plot के South-West जोन में यानी नैऋत्य कोने में, दक्षिण पश्चिम के कोने में फर्श का लेवल ऊंचा करना है। फर्श का लेवल किस प्रकार से ऊंचा कर सकते हैं? एक तो पूरा का पूरा South-West से South होते हुए South-East तक कंप्लीट फर्श का लेवल आपका North के फर्श के लेवल से ऊंचा हो सकता है। दूसरा, आप कंप्लीट South-West जोन को यानी नैऋत्य कोने को आप बनी बिल्डिंग यानी जहां आप अपनी बिल्डिंग बना रहे हैं उसके फर्श के लेवल से ऊंचा करेंगे तो भी आपको लाभ मिलेगा। ऐसे ही आप South-West जोन में आप पहाड़ी भी बना सकते हैं, स्टोन्स की, पत्थरों की पहाड़ी भी बना सकते हैं। और हमेशा ध्यान रखना है South-West जोन हमेशा ही ओपन एरिया में सबसे ऊंची होनी चाहिए और North-East जोन ओपन एरिया में सबसे नीचे होनी चाहिए। ऐसे ही जो आपकी अपनी बनी बिल्डिंग है, यानी जो बिल्डिंग आपकी बनेगी, उस बिल्डिंग का South-West जोन भी हमेशा ऊंचा होना चाहिए और North-East जोन हमेशा नीचा होना चाहिए। आपका अपना South-West जोन में मास्टर बेडरूम बना हुआ है या ड्राइंग रूम बना हुआ है या आपने स्टोर बनाया हुआ है, तो उनका फर्श का लेवल पूरे घर के फर्श के लेवल से आधा इंच, एक इंच, दो इंच, तीन इंच जितना आप ऊंचा कर सकते हैं उतना ऊंचा आपने करना चाहिए। यदि आप फर्श का लेवल ऊंचा नहीं कर सकते, आपका अपना बेडरूम बना हुआ है या ड्राइंग रूम बना हुआ है, तो मैं आपको कहना चाहूँगा कि South-West में फर्श हल्का सा ऊंचा करके उसका हल्का सा स्लोप North-East की ओर करेंगे तो भी आपको बेनिफिट ज़रूर मिलेगा। इसी के साथ मैं आपको बताना चाहूँगा, जिस भी घर की, जिस भी प्लॉट की South-West जोन ऊंची हो जाती है फर्श के लेवल में, तो उस घर में रहने वालों की लाइफ सेफ हो जाती है, सुरक्षित हो जाती है। क्योंकि South-West जोन घर के मालिक के लिए, घर के बड़े बुजुर्ग के लिए भी अच्छी होती है और पूरे परिवार के लिए भी अच्छी होती है। और South-West जब मजबूत होती है तो वो कभी भी कोई भी आफत आने नहीं देती। आपका South-West जोन में ड्रेसिंग एरिया बना हुआ है, टॉयलेट बना हुआ है, तो भी आपने ध्यान रखना है कि वहाँ का फर्श का लेवल कम से कम तीन इंच ऊंचा जरूर होना चाहिए। यानी जो आपका अपना बेडरूम है उससे हर हालत में ऊंचा होना चाहिए, किसी भी कीमत पर वहाँ का फर्श का लेवल नीचा नहीं होना चाहिए। South-West जब भी ऊंचा होता है तो घर के अंदर खुशहाली लेकर आता है। आप अपना नया घर बनाने जा रहे हैं या आपका अपना घर बन रहा है और आप आज मेरी वीडियो को देख रहे हैं, तो मैं आपको कहना चाहूँगा कि आप मेरी सारी वीडियो को ज़रूर देखें। और इसी के साथ एक बात और कहना चाहूँगा, आपका अपना घर बन रहा है, काम चल रहा है और वीडियो आज आपने देखी है, तो आप मेरी वीडियो को अच्छे तरीके से देखें, समझें और अपने यहाँ नोटिस करें कि कहाँ पर क्या कमी है और उसमें क्या सुधार कर सकते हैं। जो कमियाँ होगी सो हो गई, लेकिन कम से कम आगे तो कोई कमी ना हो। आपके यहाँ जो भी कमी हुई है, जो भी vastu दोष हुआ है, उसके अंदर जो भी आप सुधार कर सकते हैं वो सुधार जरूर कर लेने चाहिए, क्योंकि अभी तो काम चल रहा है, आपकी बिल्डिंग पूरी नहीं बनी है। तो मैं आपको कहना चाहूँगा कि आप मेरी वीडियो को ध्यान से देखें, सुने, समझें और विचार करें। इसी के साथ मैं आपको एक बात और बताना चाहूँगा, जब भी आपके अपने घर का South-West जोन बनी बिल्डिंग का भी और ओपन एरिया का भी ऊंचा हो जाता है तो ऑटोमेटिकली आपका North-East का भाग नीचा हो जाता है, यानी North-East जोन नीची हो जाती है। तो ऐसे में उस घर में रहने वालों को संतान की प्राप्ति भी जरूर होती है। इसी के साथ मैं आपको एक बात और कहना चाहूँगा, आपका अपना घर बना हुआ है और आप मेरी वीडियो को देख रहे हैं, और आपके यहाँ संतान की प्राप्ति नहीं है तो आप अपने घर के साउथ वेस्ट जोन को सही करें। आपका ओपन एरिया बनी बिल्डिंग के लेवल से साउथ वेस्ट जोन नीची है या बराबर है और फिर भी आपके यहाँ संतान की प्राप्ति नहीं हो रही है, तो मैं आपको कहना चाहूँगा कि आप अपने साउथ वेस्ट जोन को ऊंचा करेंगे, ओपन एरिया को ऊंचा करेंगे, तो मेरा अपना ये मानना है कि आपके यहाँ संतान की भी प्राप्ति हो जाएगी। आप अपनी किसी भी साइट के प्रति हमसे ऑनलाइन सलाह लेना चाहते हैं तो आप हमसे ऑनलाइन सलाह भी ले सकते हैं और आप अपनी किसी भी साइट का हमारे यहाँ से मैप बनवाना चाहते हैं तो आप हमारे यहाँ से वास्तुशास्त्र के अनुसार मैप भी बनवा सकते हैं। और आप अपनी साइट पर हमें इनवाइट करना चाहते हैं तो आप हमें भी अपनी साइट पर vastu विजिट के लिए इनवाइट कर सकते हैं। मैंने अपने इस कॉन्सेप्ट को जो सीखा वो अपने फादर के साथ रहकर प्रैक्टिकल सीखा है। हमारे फादर द्वारा लिखित प्रथम पुस्तक लक्ष्मी प्रवेश कैसे हो, जिसमें उन्होंने वास्तुशास्त्र के साथ साथ अपना अनुभव भी लिखा। मैंने इस पुस्तक को भी पढ़ा है, बहुत अच्छे तरीके से पढ़ा, समझा और साइट विजिट पर भी सीखने को मिला। तो मैं आपको कहना चाहूँगा, आप अपना नया घर बनाने जा रहे हैं तो आप हमारी यह पुस्तक भी मंगवा सकते हैं। हमारी यह पुस्तक आपकी बिल्डिंग को vastu दोष मुक्त बनाने में सहायक जरूर होगी और आपकी अपनी परेशानियों का समाधान निकालने में भी यह बुक सक्षम जरूर होगी। आप आर्किटेक्ट हैं या आप vastu course कर रहे हैं या आपकी vastu सीखने में रुचि है या आप इंटीरियर डिज़ाइनिंग का कोर्स कर रहे हैं या आप इंटीरियर डिज़ाइनर हैं या आप सिविल इंजीनियर हैं और आप vastu के प्रति जानना चाहते हैं तो आप हमारी यह पुस्तक मंगवा सकते हैं। हमारी यह पुस्तक आपको भी वास्तुशास्त्र के बारे में बहुत सारी गहन रहस्य की जानकारी जरूर देगी। मेरे द्वारा इस वीडियो में दी गई जानकारी आपको अच्छी लगी तो आप मेरी इस वीडियो को लाइक भी करें और मेरी इस वीडियो को आप अपनी फैमिली और फ्रेंड्स के फेसबुक ग्रुप पर और व्हाट्सएप ग्रुप पर ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें, क्योंकि मैंने आप लोगों के लिए कदम आगे बढ़ाया तो मैं भी उम्मीद करता हूं कि आप भी मेरी इस सीरीज़ को अपने सर्कल में ज़रूर शेयर करेंगे। आपने मेरे चैनल को अब तक सब्सक्राइब नहीं किया तो आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा और साथ में बेल आइकन ज़रूर दबाएं। मेरी अपनी यूट्यूब चैनल पर लगभग 300 प्लस वीडियो अपलोड है। आप मेरी वो वीडियो देखकर भी अपनी समस्याओं का समाधान खुद कर सकते हैं। उसमें जो मेरी वीडियो है वो रेजिडेंशियल भी है, कमर्शियल भी है और इंडस्ट्रियल भी है। और मैंने उन वीडियो में वास्तुशास्त्र के साथ साथ अपना अनुभव भी बताया है। मेरे को vastu विजिट करते हुए 23 साल हो गए हैं और जो मेरा अपना अनुभव रहा है वही अनुभव मैं आप लोगों के साथ साझा अपनी इन वीडियो के माध्यम से करता हूँ। आप सभी अपना कीमती समय निकालकर मेरी वीडियो देखते हैं, उसके लिए मैं आप सभी का तहे दिल से धन्यवाद करता हूं। इसी तरह अगले प्रोग्राम में फिर एक नए विषय पर चर्चा करेंगे। तब तक के लिए नमस्कार।